हेलो स्टुडेंट गुट मॉर्निंग हावर यू वेलकम तो ओलाइन क्लाच इस टूडें वी आर गोई टू स्ट्राट एक्सराइज 1.2 आज हम अपनी एक्सराइज 1.2 स्टार्ट करेंगे 1.1 एक्सराइज हमने फिनीश कर ली है इसमें क्या है वो देखते हैं कुछ नमबर दियें रहे हैं उनको हमें फिगर में लिखना है और वर्ड में लिखना है figure मतलब होता है पिटा अंक में लिखना उस नंबर को लिखना अंकों में, digits में ओके, और words का मतलब होता है उस जो नंबर है उसको हमें सब्दों में लिखना, ठीके, जैसे 89 है यह मेरा बोल दिया, मैंने 89 अब इस 89 को ऐसे कैसे रखना, तो मतलब यह क्या हो गया figure में, ठीके और इस जो है उसको इस तरहे से लिख दिया, हमने 89 तो यह हो गया मेरा words ठीके तो यह होते हैं figure और words हमारे पास question ने क्या पूछा है, वो हम देखते है The smallest seven digit number मैंने आपको एक बात बताई थी कि smallest और largest होते क्या है बेटा, smallest वो number होते है जिन एक लिखे कितने digits के बारे में उसने पूछा है अच्छे, एक बात बताओ 0 से start हुआ number 9 तक दिया इसमें सबसे बड़ा number कौन सा हुआ 9 सबसे बड़ा कौन सा हुआ 9 और ये मेरा 1 और 0 जो है ये मेरा छोटा number है तभी तो ये बड़ा बनेगा इस तरह से लिखेंगे तो सबसे बड़ा number मेरा कौन सा है largest number 9 अब माल लेज़ी आपके पास 3 digit 9 के बारे में पूछ रहा है वो 3 digit largest के बारे में तो मैंने 3 digit largest ये लिख दिया और अगर वो आपसे पूछता है 3 digit smallest बताई तो मैंने smallest में 3 digit ये लिख दिया ये तो है मेरे पास 999 और ये हैं only 100 अब ये बते ही सबसे बड़ा number कौन सा हुआ तो बड़ा number मेरा ये हुआ और छोटा कौन सा हुआ ये बाला अब इसके पीछे वो चार digit की बाद करता है तो यहां पे एक 9 और लगा दो और इसमें 1 0 लगा दो अगर वो साथ digit की बाद करता है तो यहां पे 7 बार 9 लिख दिजेगा और यहां पे क्या रखने है वो जितने बार 7 नहीं होता है उतनी ही आप 0 लगाते जिएगा ठीक है तो यहां तक आपको किलिया रोगा smallest और largest होते क्या है अब हमारे question की तरफ चलते है ता smallest 7 बिजिट नमबर अब smallest की बाद किये बिटा उसने तो smallest में ये आगे 3, 4, 5, 6, 7 अब हमें इसको words में लिखना है तो बिटा इस तरह से direct लिखना तो impossible होगा आप कैसे करेंगे वो देखो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand lakh, ten lakh क्या आया? क्या बोला मैंने? ten lakh क्या बोला मैंने? ten lakh तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी? ten lakh first question complete now second question the largest greatest seven digit number the greatest seven digit number अब greatest जो है उसको seven digit number क्या होता है? seven बार nine लिखना चलो लिखते हैं तो figure में क्या होगा? one, two, three, four, five, six, seven अब इसको words में कैसे लिखें वो देखो? ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh अब ten lakh का मितलब हमें आगे की दो डिजित लेके चलना है तो ninety nine lakh, ninety nine thousand, nine hundred, ninety nine चलो लिखते हैं ninety nine lakh ninety nine lakh ninety nine lakh complete होगे हैं यहां से चलते हैं ninety nine thousand ninety nine thousand यह दोनो भी complete होगे ninety nine lakh, ninety nine thousand, nine hundred nine hundred ninety nine this is complete ninety nine lakh, ninety nine thousand, nine hundred ninety nine third question the greatest eight digit number the greatest eight digit number figure में लिखो, eight digit और greatest तो eight बार नाहिं लिखो one, two, three, four, five, six, seven, eight अब इसको पोजिशन देखते हैं इसकी one, twenty, hundred, thousand, ten thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, क्रोब क्या रता है? क्रोब तो one क्रोब ninety nine thousand ना, सोरी, सोरी nine क्रोब ninety nine lakh 99,999 इसको लिखो nine क्रोब nine क्रोब 99,000, 99,000, sorry हमें क्या करना है अपने डिजिट लिखके और उसके साथ में क्या करना है? है, वो बताएना है उसकी position एक बार count कर लेना, वो कहां तक गया हुआ है? वो जो place है, वो last place कहां तक है? ten lakh है, क्रोड है, ten क्रोड है, कहां तक है? और उसी की basis पे हमें अपने numbers को बोलना है चीक है? तो इसमें confusion ना होगी, खोड़ा ध्यान से करना है fourth है the smallest eight digit number the smallest eight digit number smallest eight digit जो number है, वो कैसे रिखेंगे? तो figure में हमारे number हो जाएगा one, zero one, two, three, four, five, six, seven, eight और words में one, ten, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, क्रोड तो यहां पे क्या हो जाएगा? one, आगे one है, तो one, क्रोड क्या हो जाएगा? one, क्रोड आज के लिए इतना ही है SW देखेगा do, exercise, 1.2, question number यहां से दिखता नहीं होगा यहां दिखते हूँ HW do, exercise, 1.2, question number A one, two, three, four, five in fair notebook and table 11 to 15 life यह आपका SW है, तो बेटा ध्यान से करना इन में confused हो जाओगे, greatest और smallest ध्यान रखना एक बार greatest 9, 9, 9 होते हैं और smallest में हम 0 लगाते हैं आगे, ठीक है? ठैंक यू हम आप एक हाँ को बेंग जाए्यान ऎक प्री आपनी थक है से के पार उक में आपे रचाते हैं झाल झाल